सेना में अग्निवीरों की तर्ज पर अब बैंकों में भी कर्मचारियों की बहाली होगी। ये कर्मचारी कॉन्ट्रैक्ट पर रखे जाएँगे। देश का सबसे बड़ा सरकारी बैंक, भारतीय स्टेट बैंक, अपना खर्च कम करने के लिए मानव संसाधन संबंधित मुद्दों के लिए एक अलग कंपनी शुरू करने जा रहा है। स्टेट बैंक की ऑपरेशन और सपोर्ट सब्सिडरी को हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से सैद्धांतिक स्वीकृति मिल गई है। शुरुआत में ये कंपनी ग्रामीण और अर्ध शहरी क्षेत्रों में बैंक शाखाओं में कर्मचारियों का प्रबंधन करेगी। बैंकिंग क्षेत्र के जानकारों की माने तो ये कदम उठाकर बैंक अपना कॉस्ट टू इनकम रेशो कम करना चाहता है, जो अभी इंडस्ट्री स्टैंडर्ड के हिसाब से बहुत ऊँचा है। ऐसा इसीलिए है क्योंकि पूरे देश में एसबीआई ने बैंक शाखाओं का एक बहुत बड़ा नेटवर्क स्थापित कर रखा है। चालू वित्तीय वर्ष 2022-23 की पहली तिमाही में एसबीआई के कुल ऑपरेशन खर्च में वेतन का हिस्सा करीब पैंतालीस दशमलव सात फीसदी था और सेवानिवृत्ति लाभ, इसके अलावा अन्य प्रोविजन की हिस्सेदारी बारह दशमलव चार फीसदी है। All India bank officers association के संयुक्त सचिव डीएन त्रिवेदी का कहना है कि state bank operation support services जिन कर्मचारियों की नियुक्ति करेगी, वे सभी नियुक्तियाँ अनुबंध के आधार पर होगी। अनुबंध के आधार पर नियुक्त होने वाले कर्मचारियों को एसबीआई के स्थायी कर्मचारियों को मिलने वाले सभी लाभ नहीं मिल सकेंगे। इस नई व्यवस्था का असर पूरी बैंकिंग इंडस्ट्री पर दिखाई पड़ेगा। एसबीआई ऑपरेशन सपोर्ट सर्विसेज भारतीय बैंकिंग जगत में अपनी तरह की पहली सब्सिडरी होगी। हालाँकि अब अन्य बैंक भी इस दिशा में कदम बढ़ा सकते हैं। सूत्रों के मुताबिक कई बैंक पूर्व में आरबीआई के पास इस तरह की सब्सिडरी बनाने के लिए प्रस्ताव भी दे चुके हैं, लेकिन तब आरबीआई ने इसकी अनुमति नहीं दी थी। लेकिन अब एसबीआई को अनुमति मिलने के बाद अन्य बैंक भी अपने पुराने प्रस्तावों को एक बार फिर आगे बढ़ाने के लिए आरबीआई से ऐसी सब्सिडरी के लिए मंजूरी मांग सकते हैं। इस प्रकार ये अग्निवीर की तरह बैंक में भी एक नई बहाली योजना होगी। वहीं कांग्रेस ने इसको लेकर सरकार से सवाल करने शुरू कर दिए हैं। कांग्रेस का कहना है कि ये पिछले दरवाजे से निजीकरण का नया तरीका है। अग्निवीर तो बस बहाना है, दरअसल सरकार पूरे सार्वजनिक क्षेत्र को कॉन्ट्रैक्ट व्यवस्था में लाना चाहती है। बैंकों में भी अग्निवीर के तर्ज पर कर्मचारियों की बहाली करने की योजना बनाई जा रही है। ऐसे सभी कर्मचारी कॉन्ट्रैक्ट पर रखे जाएँगे जो सरासर गलत है। आपको बता दें कि कांग्रेस के एक वरिष्ठ नेता और सांसद जयराम रमेश ने अपने ट्विटर पर लिखे अपने एक पोस्ट में कहा, सेना के बाद मोदी सरकार ने पब्लिक सेक्टर के बैंक में कॉन्ट्रैक्ट पर रोजगार देने की तैयारी शुरू कर दी है। ये पिछले दरवाजे से निजीकरण का नया तरीका है। अग्निवीर बहाना है, पूरे सार्वजनिक क्षेत्र में कॉन्ट्रैक्ट व्यवस्था लाना है। अपने ट्वीट में जयराम रमेश ने इससे संबंधित खबर को भी पोस्ट किया है।